अस्सलाम वालेकुम, Zulakha की दुनिया में welcome है। देखिए ये मैं तुरई का हार्वेस्टिंग करने जा रही हूँ। देखिए इस बार तो हमारा बहुत ज़्यादा हार्वेस्टिंग, बहुत ज़्यादा तुरई हुई है, तो मैं बहुत ज़्यादा ही तोड़ी हूँ और आप लोगों को दिखाई हूँ। एक तरफ का तो मैं हटा दी हूँ पौधा, लेकिन इधर दो चार ठो है पौधा, तो उसमें भी बहुत अच्छे से हो रही है, तो इसे मैं तोड़ ले रही हूँ। देखिए मैं दिखाती हूँ, अभी भी फूल आ रही है, अभी भी बहुत अच्छे से तुरई इसमें आ रही है। देखिए कितनी लगी हुई है। सभी को मैं तोड़ लेती हूँ, आप लोगों को दिखाती हूँ। आज मैं हार्वेस्टिंग का वीडियो बनाई हूँ, क्या क्या तोड़ी हूँ वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। आप लोग देखिए, इस तरह से आप लोग भी organic अपने garden में रोपिए और organic सब्जी का मज़ा लीजिए। देखिए ये पोई का है, ये पोई का पौधा है, तो इसमें से भी मैं तोड़ ले रही हूँ इस तरह से। पोई का भी बहुत ज़्यादा मेरे पास पौधा है, अपने आप निकलती रहती है, मैं इसको रोपती नहीं हूँ। अब देखिए ये करेला भी हमारी बहुत अच्छे से फूल आ रही है, इसमें करेला भी आ रही है। इसकी मैं वीडियो आप लोगों को दिखाई थी, बीज से मैं लगाई थी, तो इसकी वीडियो आप लोग देखी होंगी। तो इसमें अब करेला फलने लगी है अच्छे से, तो देखिए इसकी भी मैं हार्वेस्टिंग कर लेती हूँ। इसमें दो तरह का करेला है, एक थोड़ा सा लंबी है और एक थोड़ा छोटी है, ज़्यादा लंबी नहीं है। देखिए इस तरह से अब होने लगी है। अब देखिए इधर भी लटकी हुई है एक करेला, उसे भी मैं तोड़ ले रही हूँ। अब देखिए इधर अरकच का पत्ता है। देखिए ये अरकच का पत्ता है, कच्चू का पत्ता और एक नाम है इसका, तो हम लोग तो अरकच का पत्ता ही कहती हूँ। ये हमारा गुजरात का ये पत्ता है, इसे मुंह नहीं काटता है। बहुत बहुत अच्छी इसकी सब्जी बनती है, इसकी अरकच बहुत अच्छे से बनती है, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है। इसकी हमेशा मैं तोड़ती रहती हूँ, थोड़ी बड़ी हो जाती है पत्ता तो मैं हमेशा इसे तोड़ती रहती हूँ।
इस तरह से आप लोग भी इस इसे लगाइए। ये तो हमारा पत्ता कच कच्चू का भी पत्ता बोला जाता है, इसे अरकच का भी पत्ता बोला जाता है। एक और नाम है जो मुझे याद नहीं है। ये हमारी गुजरात का ये पत्ता है। इस तरह से आप लोग भी लगाइएगा तो इस पत्ते का सब्जी बहुत बनाकर खाइएगा। और यही सब हमारी हार्वेस्टिंग मैं की हूँ। देखिए इस तरह से जो भी थोड़ी बड़ी बड़ी है पत्ता सबको तोड़ ले रही हूँ इस तरह से। और उसके बाद इसमें थोड़ा सा खाद पानी डाल दूँगी तो ये और भी अच्छे से पत्ता सब निकलेगी। इसकी डंटी के भी बनती है सब्जी। और इस तरह से देखिए सारा पत्ता को मैं तोड़ ली हूँ। और इसे तोड़कर मैं बनाऊंगी। और देखिए इस तरह से देखिए ये बहुत आसानी से ये हो जाती है, बहुत अच्छे से चलती है। इसे आप लोग ज़रूर लगाइए। बहुत आप धूप इसको लगना चाहिए तभी अच्छे से ये पत्ता सब अच्छे से निकलेगी। और इसकी सब्जी बनाइए, खाइए। अब पोई हमारा बहुत जगह लग, लगी हुई है। देखिए इधर भी है, इसे भी मैं तोड़ ले रही हूँ। ये पोई को एकदम ऊपर तक चली गई है। देखिए इस तरह से इसकी भी सब्जी बहुत अच्छी बनती है। देखिए ये हमारी आज की हार्वेस्टिंग है थोड़ी सी। ये पोई की पत्ता का है और ये तुरई है। तुरई भी हमें हमेशा मिलती रहती है अच्छी खासी। और अब करेला होने लगी है जो भी अच्छी ही है। दो तरह के है, लंबी है एक, ये लंबी दो तरह के इसमें लगी हुई है। और ये पत्ता है कच का पत्ता, कच्चू का पत्ता। यही हमारी हार्वेस्टिंग है। इस तरह से organic मुझे मिल जाती है हमेशा। कुछ दिनों में, हफ्ता दिन, दस दिन में मुझे हार्वेस्टिंग मिल जाती है सब्जी बनाने के लिए। आप लोग भी इस तरह से रोप कर सब्जी इस्तेमाल कीजिए, अपने घर वालों को खिलाइए। organic सामान बहुत अच्छी होती है। देखिए यही हमारी हार्वेस्टिंग है आज की।
इसकी बहुत अच्छी सब्जी बनती है। हमारी वीडियो अच्छी लगी तो मुझे लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।